दोस्तो एक खिलाडी को दुनिया और भारत में नाम बनाने के लिए सालों साल तक लग जाते हैं लेकिन उम्रान मलिक एक ऐसे नाम है जिन्नोंने सिर्फ दो ही मैच में पूरी दुनिया में नाम कमा लिया है उम्रान मलिक जिन्ने अब जम्मू एक्स्प्रेस के नाम से जाना जाता है और साथ ही जिन्ने इस पीट किंग और रफ्तार का सोदागर भी कहा जाने लगा है उन्होंने दिखा दिया है कि मोका मिलने पर मोके को केसे भुनाये जाता है सिर्फ दो ही मैच में उम्रान मलिक पूरी दुनिया पर चागे हैं अपने दूसरे ही मैच में हैदरबाद की तरफ से खेलते हुए उन्होंने 153 किलोमेटर पर दिगंटे की रफतार से बोल फेक दी जिसने बड़े-बड़े दिगजो को काहिल कर दिया इस मैच में RCB को हार का सामना करना पड़ा हाना कि उम्रान मलिक ने इस मैच में एक विकेट लिया लेकिन RCB के कप्तान और भारत के कप्तान विराट कोली उनके इस परदर्शों को देखके काफी इंप्रेस हुए है इस मैच के बाद विराट कोली और उम्रान मलिक की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है विराट कोली ने उम्रान मलिक को लेकर क्या का वो हम आपको बताते हैं विराट कोली ने कहा कि ये टूर्णामेंट हर साल परतिवाओं को सामने लाता है एक खिराड को डेर्सों की स्पीर्ट से गेंदबाजी करते हुए देखना अच्छा है और तेज गेंदबाजों का मजबूत होना हमेशा भारते क्रिकेट के लिए एक अच्छा संकेत है और जब भी आप इस तरह की प्रतिवा देखते हैं तो आपके नज़र उन पर होती ही है और सुनुश्चित करते हैं कि हम उनकी शमता को अधिक्तम करें यानि और जादा से जादा बढ़ा है यानि व्राट कोली ने कहीं न कहीं ये संकेत दिया है कि उम्रान मलिक आने वाले वक्त में टीम इंडिया का हिस्सा जरूर हो सकते हैं उनमें शांदार प्रतिबा है और इसको देखते हूँ उनको टीम इंडिया में शामिल आने वाले वक्त में किया जा सकता है वहीं दूसरी और उम्रान मलिक की गेंदबाजी में एक एहम रोल इर्फान पठान का भी निकल कर सामने आ रहा है उम्रान मलिक ने अपनी गेंदबाजी का शेर फार्म पठान को दिया और कहा है पीरफान पठान ने मेरी मदद की, उन्होंने मुझे बताया कि मुझे किस एरिया में काम करने की ज़रूरत है नैट्स में मुझे जब कैन विलियमसंग या डेविल वार्नर के सामने गेंदबाजी करनी होती थी तो पहले मैं डरा हुआ था इसके बाद मैं सीखता गया और इससे मुझे काफी मदद मिली दोस्तों उम्रान मली के कैसे भारती गेंदबाज बन गये हैं जिन्होंने आईपेल के हिस्ट्री में सबसे तेज गेंद फेक है इससे पहले कोई भारते खिलाडी इतनी जाधा तेज गेंद नहीं डाल पाया थे लेकिन उम्रान मली नपने पहले दूसरे मेच में ही दिखा दिया कि उनमें कितनी जाधा प्रतिबा है और इस आईपेल के सीजन में उन्होंने सबी को पीछे छोड़ दिया और सबसे तेज गेंद फेक डाले और इनकी इसी प्रतिबा को देखके आप क्रिकेट फैंस और कई लोग यही कह रहे हैं कि जल्द ही वो इस खिलाडी को टीम इंडिया में देखना चाहते हैं उम्रान मली के शांदार प्रदर्शन पर आप लोगों की क्या रहा है आप कमेंट करके बता सकते हैं साथ है आप हमाई चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको क्रिकेट खेल और खिलाडी उसे जुड़ी खबरे आपको मिलती रहें